दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम e-Way bill के ऊपर बात करने वाले हैं कि e-Way bill क्या होता है। कई बार हमारे पास Message आ जाता है जीएसटी के पोर्टल से कि आपका e-Way bill जनरेट हुआ है और उसमें अमाउंट भी मेंशन होता है। तो कई बार सेलर्स को कंफ्यूजन हो जाता है कि आखिर ये e-Way bill क्या है और क्या इसका हमें कोई टैक्स पे करना पड़ेगा। तो आज के इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे कि e-Way bill क्या होता है। गाइस, जब भी आप किसी सप्लायर से कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते हो और उसे ट्रांसपोर्ट के थ्रू अपने एड्रेस पर जब मंगवाते हो तो e-Way bill की रिक्वायरमेंट होती है। आप अपने स्टेट में यहाँ पर परचेज कर रहे हो या फिर किसी दूसरे स्टेट में आपने परचेज किया है और उस प्रोडक्ट को जब आप यहाँ पर डिलीवर करवा रहे हो किसी ट्रांसपोर्ट के थ्रू, तो आपको e-Way bill की यहाँ पर रिक्वायरमेंट हो जाती है। अब कई बार आपको e-Way bill का Message आता होगा, कई बार नहीं आता होगा। आपने जब परचेज किया होगा तो आपने देखा होगा। तो यहाँ पर गवर्नमेंट का जो मैंडेटरी फील्ड है उसमें ये कहा गया है कि अगर आपका इनवॉइस वैल्यू 50,000 को क्रॉस करता है तो यहाँ पर आपको e-Way bill मैंडेटरी हो जाता है। अब e-Way bill कौन क्रिएट करते हैं, तो जिस सप्लायर से आपने यहाँ पर परचेज किया है वो भी e-Way bill create कर सकता है, या फिर जिस ट्रांसपोर्ट से आपने प्रोडक्ट को मंगवाया है वो ट्रांसपोर्ट वाले भी आपका e-Way bill create करते हैं। मैक्सिमम टाइम पर जब हम परचेज करते हैं तो ट्रांसपोर्ट वाले ही यहाँ पर e-Way bill create करते हैं, क्योंकि सप्लायर ने माल ट्रांसपोर्ट वाले को दे दिया तो ये फिक्स नहीं होता है कि कब तक ये प्रोडक्ट जो है वो डिलीवर्ड हो जाएगा, क्योंकि e-Way bill की, की भी क्या होती है, एक्सपायरी डेट होती है। तो जब ट्रांसपोर्ट वाले अपने प्रोडक्ट को निकालते हैं उसी समय वो e-Way bill जनरेट करते हैं और जिस भी इनवॉइस वैल्यू का आपका इनवॉइस वैल्यू होगा वो भी आपको Message में शो करेगा कि इस आपके जीएसटी नंबर के साथ शो करेगा कि इतने का e-Way bill जनरेट हुआ है। अब यहाँ पर आपको कोई भी अलग से टैक्स नहीं पे करना पड़ता है। अगर आपका e-Way bill का आपको Message आया है, गवर्नमेंट सिर्फ ट्रैकिंग करने के लिए कि कौन सा सप्लायर कैसे कहाँ से प्रोडक्ट मंगा रहे हैं या फिर जो प्रोडक्ट उन्होंने परचेज किया है वो जीएसटी के पोर्टल पे शो कर रहे हैं या नहीं कर रहे, इसके लिए e-Way bill का सिस्टम है। आपको कोई अलग से यहाँ पर जीएसटी पे नहीं करना है। तो काफ़ी सेलर कंफ्यूज होते हैं जब उनको e-Way bill का Message आता है। I hope e-Way bill आपको समझ में आ गया हो कि e-Way bill क्या होता है और ये कौन जनरेट करते हैं और क्यों आपको e-Way bill का Message आता है। अभी भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। आज के गाइड वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। साथ ही आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल के लिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर मैं आपके लिए ऑनलाइन सेलिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you guys for watching this video.